कि होंगे कि हम लोग रिक्तियां ही नहीं नुक्तियां पत्र भी बाट रहे हैं किशन गंच अररिया पूरणिया सिमान्चल जो है प्राकृतिक आपदाओं का च्छेत्र है तस्लीम सहब के पद चिन पे चलना यही सबसे बरी उनके लिए सुर्दान चली है वो करके जो गये है आप जो कर रहे थे हम लोग उसी राश्ते पर मानव सेवा तस्लीम सही कभी कोई राज़ेति नहीं किया को Жावने हमेशा मानव सेवा लगा कि अ नमसकार मैं हूं मनीश आप देख रहे हैं दी-णिूज 920 नीजूज सेमश में आप सभी का स्वागत है इस वक्त राजत के मंद शहनवाज जी है सहनवाज जी, हम सौट में आपके समय लेंगे जाधा नहीं लेंगे सप्टा परीवरतन हुआ इससे क्या अशाय हुए जाहिर सी बात है आम लोगों की सरकार बनी है तो जाहिर सी बात है कि आम लोगों का उमीद भरह है उसी का परिनाम है जो भी समस्याए वर्सों से थी चाहे बेरोज़गारी की थी आप देखे होंगे कि हम लोग रिक्तिया ही नहीं नुक्तियां पत्र भी बाट रहा है और जो भी चीज़े हैं जो भी चीज़े निकल के आएंगे हर छेत्र में हम काम करेंगे श्राणवाज जी आपको बिहार सरकार में आपदा मंतराले मिला हैं पहला कारी क्या होगा किशन गंज अररिया पूरणिया सिमांचल जो है प्राकरतिक आपदाओं का छेत्र है जब बाहर आता है या किसी तरह की तराज़दी आती है अभी सुखार पे हम लोगों ने जिलों म पंचायतों टोलों मोहलों को चिन हित करके पिरित परिवारों को लाब देने का काम कर रहा है हम लोगों के लिए काम करें लोगों को तरासद्री से जो समस्या उत्पन होती है उसका निप्टारा करें उसके लिए आपदा प्रबंदन भी बाग है चाहे बार का मामला हो चाहे सुखार का मामला हो चाहे भुकम का मामला हो चाहे पानी में कोई डूपके मरा हो तो आप करोना एक बहुत बिरा प्राकरतिक हम धन्यवाद देना चाहेंगे आदर अनिया मुख्यमंत्री जी को और उप मुख्यमंत्री तेश्वी आदव जी को जितने भी मौते हुई थी करोना को ले करके सभी पृत परिवारों को शरकार ने एक उचित राशी देने का काम किया पहली बात है कि हम तो इश्वर अल्ला से परातना करेंगे कि कोई बार आही नहीं कोई आपदा आही नहीं अगर फिर भी आता है तो हम लोग आपदा के घरी आदरणिय नितीश कुमार जी का सपस्ट कहना है कि बिहार के खजाने में सबसे पहला हक आपदा पिरुतों का है हमारा सवाल एक पॉलेटिकल होगा चुकि पॉलेटिकल पहलू में सीमांचल अभी नंबर एक पर चल रहा है बिहार में भाजपा की रहली हुई नितीश कुमार और लालू यादव को लगातार तंज कसे गए अगर आपके पिता जीवित होते तो तसलीम सहब को भी होता हैं तसलीम सहब के बताएवे रास्ते पे चल रहे है आज उनके पदचिन पे चलने का पर्यास कर रहा हो यही उनके लिए सची स्रिधान जली है सो सर एक सवाल महागडबंदन कोई रैली करेगी है अवश्य करेगी क्यों नहीं करेगी महागडबंदन करेगी क्यों नहीं करेगी आप क्या चाहते नहीं हो तब पिर आने वाले दिनों में देखेगा आएंगे हमारे जो नेता है आएंगे लोगों से रूबरू होंगे हमारा आखरी सवाल शाहनवाज जी आप तस्लीम साहब के वारिस हैं तस्लीम साहब का वो जादू कब सरचरकर बोलेगा कौन सा जादू जो कभी सीमांचल की राजनीती में च्छाओं रखता दो तस्लीम साहब के पदचिन पे चलना यही सबसे बरी उनके लिए स्रिदान जली है वो करके जो गए हैं जो कर रहे थे हम लोग उसी रास्ते पे हैं मानव सेवा तस्लीम साहब ने कभी कोई राजनीती नहीं किया तसलिम साहब ने हमेशा मानव सेवा किया है और हम लोग भी वही करने का परियास कर रहे हैं झाने परियास के रहे हम उनावदा एखियार से भी वही वाहे हैं